वाहिरुजी का खलसा वाहिरुजी की फते ऐसा नाम निरिंजन होए है जे को मन जाने मन कोए इना चार पोड़ियां दी मूल पंक्ती एही है मूल विचार धारा एही है प्रमात्मा दानाम ऐसा है निर अंजन कालक तो रहत निरले निर्मल अती निर्मल पर जिसने जाने है उसने जाने है ना हो जणा सके है ना उसनों कोई जान सके है निजी अनभव है इस स्वस्ति केने नाम केवल ग्यान नहीं अनभव है मन लेना एक अवस्ता है मैं किसे नो मन ले एक ग्यान नहीं ग्यान तो अग्ये दी गल ले या इसनों मैं इस तरह ब्यान कराँ चलो किसे एक व्यक्ती बारे एक ते मैं उस दा नाम जान दा एक लेबल है ये मैं जान दा फिर मैं उस दी गोतनों जानना फिर मैं इतना भी जानना उदे माँ बाप कौन ने बच्चे के ने ने परवार कितना है इस सारी जानकारी बार होईनों के ने बार दा ग्यान बेरोनी ग्यान दूसरा कुछ दिन उस दी संगत करन तो बाद में है उदे अंत्रीव ग्यान तो भी वाकफ हो गया हुदा सुभा की है उदे विचार की ने उदी सोचनी की है उदी चित्वनी की है कुछ दिन उस दे नाल रें दिया है उस दे अंत्रीव ग्यान दा भी पता चल गया बैरोनी ग्यान मैं उस दा नाम जान दा मैं उस दे थाट काणे नू जान दा जित्थे रें दा मैं उस दे प्रवार दे मेंबरा नू जान दा मैं उस दे रंग, रूप, गोत नू जान दा सब बैरोनी ग्यान है बार दा ग्यान फिर मैं उस दे थोड़े अंत्रीव नु जानना उदे सुभाव नु जानना तमों गुणी है रजों गुणी है सतों गुणी है कुछ उस दे विचारां दा पता चल दा धार्म कहे राजने तक है उस दे विवारतों उस दे उठन बैठन तो उस दे नाल कुछ रहन तो उस दी सोचनी दा उस दे विचारां दा उस दी चित्वनी दा पता चल दा यह अंत्रीव ग्यान है पर इस तो बाद एक होर ग्यान है जिसनू अन्भोवी कह दे देने सारी दुनिया दे मनुखां दी मूल समस्या एक कोई है अलग अलग नहीं है मुलक अलग अलग हो सक्दिन जात पात अलग अलग हो सक्दिन मजब अलग अलग हो सक्दिन भाषा अलग अलग हो सक्दिन रंग रूप नसल अलग हो सक्दिन सब दी मूल समस्या एक कोई है अहंकार है, लोब है, काम है और कोई समस्या ने चाहे वो पड़ा लिखा है, चाहे अनपड़ा है चाहे हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है इसाही है, जैन है, बोद है, यहुदी है, पारसी है चब किसे मुलक दाय किसे गोत दाय किसे रंग रूप नसल है सारे मनुखांदी मूल समस्या एक कोई है यह अनभवी ग्यान है इस वास्ते जद कदी कोई लोब करके गिरेगा हंकार करके गिरेगा वाशना करके गिरेगा उसनों तरस आएगा दाया आवेगी उन्हों पता है समस्या है और कोई समस्या नहीं है यह अनभवी ग्यान है इस रफ बाहर दा ग्यान नहीं कि चलो मैं उस दे नामनू जानना उस दी गोतनू जानना उस दे प्रवारनू जानना पाशा केड़ी बोल दाया रांगरूप नसल के ते सब बार दी जान करी है कुछ दिन उस दी संगत करन तो उस दे विचारां दा पता चल दा विभारता पता चल दाया तमगोर्णी है सतोर्णी है रजोंगोर्णी है लेकिन एक है अनभवी ग्यान कि सारे मरुखां दी चै मूरक है चै स्याण है चै बढ़िया बढ़िया डिगरियान ने ख होल बहुत पढ़ा लिख है दार्शनिक है चिंतक है फिलास्फर है या बिल्कुल मुड़ है समसे या एक कोई है ते भी महर्श करते हैं सारे यांदी ये अनभवी ग्यान है इस तरह मनों खलेंदा नहीं इस गल्म जद किसे नों गिर्दा हो या देखदा है ते गिरावट की है किदरे लोब वस होके बेइमान हो गए किदरे हंकार वस होके हिंसक हो गए किदरे वाशना वस होके दुराचारी हो गए इस सीमा दा फरक है डिगरी दा फरक है वाशना देख ओवी है हंकार देख ओवी है या लोब देख ओवी है फरक सर्व इतना है सो डिगरी ते गरम हो जाए पाणी ते भाप बन जाए उस तो पहले ने डिगरी ता फरक हो सकता निड़नवे ते होएगा लोब उस दे अंदर भी है और जद किसे नो गिरेया वेख दाए तो उसनो तरस आजाएंदाए ये अनभवी गयान है इश्वरी चिंतन करनेया समझ पेंदिये इस वास ते उसनो तरस आवेगा आज तक किसे संत ने चोर नो मारेया नहीं चोर ते उसनो तरस आया आज तक किसे संत ने दुराचारी नालविभार गल्थ ने कीता उस दे ते उसनो तरस आया पर जो सनी उपर चोहर सन लांदा के दरे चोहर पकड़े आ जाए कुस्ताखी माव जिड़े पके चोहरने और राज के कुटा ने गए उसनो मारन गए मारन दा मुद्दा की ओवेगा तू कम बखत चोहरी दे सफलो गए ऐसी होए नहीं कसी कदी होए नहीं तू किस तरह से भलोगे हैं एक आरण होवेगा उती जड़ी ने तिकता है बस डिगरी दाई फरेकत थोड़े जियां निड़े नवे ते होवेगा अठानवे ते होवेगा संत नो हर गरेते तरसाएगा उन्हों दिसेगा आउगण मनुखदी कमजोरी है गुण प्रभूदी बक्षिश है अकाल पुरुखदी रैमत है किसे दिंदर गुणानों देखेगा तो ईश्वर्दी उपमा करन लग पएगा किसे दिंदर अगुणानों देखेगा तरस आवेगा दया होएगी एक अनभवी ग्यान है संसार बारे में कह रहे हैं मनुखा बारे में कह रहे हैं एक दो हमें फिर दो रादियां गल पूरी पकड़ दे चाजाए एक दे बार दा गयाना है मैं सिर्फ उस दा नाम जानदा उस दे प्रवार नो जानदा मेंबर के ने ने कारकिते थांट काना कितने जाद गोद किये बसे ना दूसरा कुछ दिन मैं उस दी संगत कीती है दस वी दिन महीना उदे थोड़े जाँ सुवादा पता चले तमगुणिये रजो गुणिये सतो गुणिये पता चल जानदा है विवहार तूँ चाहे विवहार तमगुणिये रजो गुणिये सतो गुणिये चाहे रंग रूप नसल कुछ भी है ते चाहे नाम भी कुछ है सारे मनुखां दी मौल समस्या एक को है चाहे हिंदोस्तानी है ते चाहे अमेरिकन है चाहे अरबियन है ते चाहे एरानी है चाहे चीनी है ते चाहे जपानी है सारे मनुखांदी मूल समस्या एक कोई है और ऐसा कोई देश नहीं जिते हिंसान आवे बेमानी नावे दुराचार नावे तुसी किसे एक देश दा भी ना लो नहीं है सब जगा मौजूद है ये मनुखदी मूल समस्या है फोज नाल, पुलिस नाल, अदाल्ता नाल इस मसले नहीं हल होंदे नाज तक हल होए नहीं और एवी में अर्श करा एक मनुख किसे दा कतल कर देवे अपराद है बहुत वड़ा अपराद है उदा हंकार उसनो इस हद तक हिनसात्मक बना देता है एक दी जान ले लिए फिर हुन कानून उस दी जान लवेगा उन्नो सजाए माउत मैं बारत दिछ एदो शबद कैसन गल रफा रफा हो गई वरना मैंनो नोटस में लेया सी बित उसी अधालत दे खिलाब बोले कानून दे खिलाब बोले एदालत दी तोहीं दा मसला खड़ा हो सकता है मैंक एक मनुक ने कतल की थै जुरम है उन्नो कानून उस दा कतल करे ते एक इस तरह पुन्न हो गया एक इस तरह महान हो गया इस दा मतलब है उन्ने कानून दे दाइरेज किसे नो नहीं मारे है ते तुसी कानून दे दाइरेज किसे नो फांसी दे चाड़ोगए सियाने सियाने देशां दे इस सजाह मौत हट गई ए यह भी मैं रसकराण जिनने एक गेराई देश लेया इस गलनो हिंसक सारे यह उन्देने हंकारते सारे यह दे अंदर है डिगरी दा फरक है सारेय दे मौल्समस्यह लोब है वाशन कुई कबोल करे बावेना करे किदरे उसनों लोब बे इमान बना देगा किदरे उसनों अहंकार हिंसक बना देगा किदरे उसनों वाशना दुराचारी बना देगे चलो अपरादी ना बनन देवे पापी ते बनन दे देगी उदे विचारां ही ते सब कुछ आ जाएगा सोचनी ते आ जाएगा इनसा उस दी सोचनी चाँ जाएगी दुराचार उस दे विचारां चाँ जाएगा बेमानी उदी सिम्रती बन जाएगी इन्नों दोखा दे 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 आ उन्नों दोखा दे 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 आ सारे जगत दी मोल समस्या एह है ये थी चंगा वया हो थे दारशनिक वकील सी बड़ा सेना और गुरू गरदा और शरदालू पामे साइज़दारी सी पर ने में नुके मस्किन जी तुसी फिकर ना करो मामुली गल रहे मैंने नव्टा ले आँगा पे मैं इतने ही आखिया सी एक मनो कतल करदा है कातल है क्योंके उसने कानून दे दारशन किसनों नहीं मारे है ते फिर कानून उस दी हत्या करदा है उन्नों फांसीती चाड़दा है उन्नों मारदा है कानून दे दारशन ते कानून दे दारशन मारे होया कतल कीता होया इनसाफ हो गया ते कानून दे दायरिज्द जिसनू नहीं मा रिया वो गुना हो गया एक इस्तरनदा सोचनदा धंग रहे गुना हा अ 건". गतल है चैए किसे धंगनाल कीता जाए चैए लोहे दे छोरेनल कटल कीता यसोने दे छोरेनल कटल कीता हद कड़ी आखर हद कड़ी है चाहे लोहे दिये ते चाहे सोने दिये पावे किसे नो सोने दी जन्जीरान अल बन के रख दो पावे किसे नो पितल दी है ते पावे किसे नो लोहे दी बन के ते रख दिता है अगला बनीच दे गया ति कोई मार नाला खे नहीं जी ऐसी सोने दी जजीरा नाल बने आए सोने दी पिंजरेच बंद कीता है बंद कीता है ना मैनू इस संबंदेच एक गाथा याद आई पराणी मनसूर नू जद सूली ते चाडन लगे ते सूली तो पहले सारेया ने उसनों पत्थर भी मारना सी एवी सजा सी और कसूर उस दा एई सी के विचारा बेकसूर सी बस इन नहीं गल है कसूर वारां दी मैफिल देच बिलकुल बेकसूर होके जीमना भी कसूर हो जंदर है एवी में अर्ज़ करते हैं पापियां दे इकठ देच पुनीत होके जीमना भी एक पाप हो जंदर है मूर्खां दी मैफिल देच बहुत स्याना हो जाना भी एक मूर्खता हो जंदी है बस उस दा एई कसूर सी विचारा बेकसूर सी बादशादा होकम सूली थे बादे चाड़ांगे पहले इसनों एक पत्थर मारो इस इकठ देच शिबली भी सी मनसूर दा दोस्त जैसे मनसूर सूफी सी ओभी सूफी सी मनसूर ने खुदा नू समझेया सी उस दा अनभो सी खुदा उस दी जिंदगी सी उनू प्रापत कर लेया सी शिबली थी समझ देचते आई अनभोते सी उस दा लेकिन अजिब उस पद्दर दे नहीं सी उप्रापती नहीं सी जो मनसूर कुल सी लेकिन इतना जरूर पता सी मनसूर बेकसूर है पर उन्हें देखिया उन सारेयाने पत्थर चुकलेने मारन वास्ते ति मैं ना चुकया ति मैं ना मारेया ति मैंनू साथी समझ के किदर मैंनू सूली ते ना चाड़न होकम होया मारो सारे ने पत्थर मारे शिबली को लिक फुल सी गुलाव दा उने भी खिचके मारे हैं एन्ज मुठ बंद करके सिर्फ ए समझान वास्ते के लोगानू पता चले मैं भी मारे है पत्थर लगे हस्दा रिया मनसूर हस्दा रिया पर घजब दी गल अध्धे पत्थर उसनों नहीं भी लगे सन निशाने ते नहीं लगे सन अध्धे जड़े लगे है हस्दा रिया पर रब दी नेत समझो उजो गुलाव खिचके मारे है उई थे मत्थे लगे है फुल चेख निकल गई मनसूर दी बड़ी उच्ची शिबली कोल पहुँचे अख़्ा बरिया ने मित्रा पत्थर तेरे जिसम नो लग दे रहे तू लहू लुहान होंदा रहा थे हस्दा रहा मित्र फुल मारे है और फुल भी गुलाव दा तेरी चीख निकल गई मनसूर केंगा है तू फुल भेट ने की था मारे है सवाल ए नहीं कि उन पत्थर नाल मारने कि फुल नाल मारने मारे है मारन नाल चोट लगी पर पत्थर खाके दे तू हस्दा रहा है हाँ पत्थर मारे मूर खाने जो मैंनो नहीं जान दे फुल मारे है उसने स्याने ने जो मैंनो जान दे इसकर के चीख निकल गई मेरी अवस्ता नो जान दे मैंनो जान दे मेरी तरह अनभवी पुर्ष है ये भी पहे देच आ गया तुम मारे आए फुल जिना ने मेनों पत्थर मारे मेरा तन जखमे कीता है पर की करा तेरा मारे आया फुल ते मेरे मन तो भी पार हो गया बहुत गहरा गया समझदार ने मारे है एक फकीर ने मारे है एक संत ने मारे है ज़िए के संत ता एक कर्म नहीं होंदा संत दिये सोचणी नहीं होंदी सवाले नहीं के तो फुल मारे तो बेट नहीं कीता मारे तो पहरी पह गया शबली हाँ मैं मारे मन्सूर के अंदे नहुं तेरे ते मैं नो तरसाया ते जिस ते तरसावे पच्छडे होया है ते नो देखके मैं नो तरसाया तो गिरे हैं बाकी भीड देश तूं भी गिरे हैं तूं भी ठले चला गए मुखतसर मैं अर्ज करा अनभवी ग्यान दूसरे दी अतियंत गिरावट नो वेक के विए उसनों तरसावेगा क्योंकि उसनों समझाए सारे याँ दी मूल समस्या एक कोई है जद कदी कोई गिरेगा अहंकार करके गिरेगा लोब करके गिरेगा वाशना करके गिरेगा और क्यों गिरेगा इही गिरावट है सारे संसार्दी मूल समस्या एही है चाई हो किसे मुलक दाए, किसे जात दाए, किसे मजब दाए ऐसे मनुखनु के नने ए अनभव परकास देज जीन दाए उसनो पड़ा लिखा मिलेगा अनपड मिलेगा मूरख मिलेगा सेना मिलेगा हिंदो मिलेगा मुसलिम मिलेगा उसनों समझे मूल समझे है यह बेएमान नहीं होया सीमा देचे नेतिक है क्योंके अनेतिक होन नाल समाज कबूल नहीं करदा अनेतिक होन नाल कानून सजा देंदा है तो नेतिक होके जी रहे है ओ इना अपनिया बिर्तियानों सीमा देच रख रहे है इस वास्ते नेतिक मनुख एक संत दी द्रिष्टी देच ओने जो मन दे तलते ते अपरादी ने है पापी ने अजे तन दे तलते प्रगटनी होना दे तर सामदाए अपराद तन दे तलते प्रगटनी होना सीमा देच रखे आए हंकारनों सीमा देच रखे आए लोबनों ए बेइमानी तक ना पहुंचे किसे नू चोटना पुचावे लेकिन अंदर दे है इसनू के दिने अनभवी गयान पर चुके सारे मनुखांदी समस्या एही होंदी योसनों तर सांदे गरणा नहीं करदा अगर गरणा भी करदा तो यह अनभवी पुरुचने यह तिसन सारी है बिल्कुल दुनिया भी बन दे अगर गरणा करदा नफरत करदा एक ते मैंनो यह पता है कि भोजन किसने बनाया है मैंनो यह पता है एक फिर मैंनो यह भी पता है कि भोजन की यह दाल की यह सबजी की यह यह रूटी मकई दिये कनक दिये मैंनो समझ है यह दूसरी समझ है मैंनो एक उसदी समझ है जिना ने बनाया है एक उस दी समझ है जो बने है ये दो समझ है मैं फिर दो रावा एक तेस दी समझ है जिसने बनाया है भोजन एक इस दी समझ है जो बने है भोजन भावे बनान वाले दी समझ है भावे बने होई दी भी समझ है पर ए भोजन मेरे जीवन दा हिस्सा नहीं बढ़िया, मेरा खून नहीं बढ़िया, मेरा मास नहीं बढ़िया, क्योंकि मैं खादा ही नहीं, मैं छक्या ही नहीं, ए भोजन मेरा खून नहीं है, ए भोजन मेरी हडियां दिछ नहीं है, ए भोजन मेरे इंद्रियां दी शक्ती न ते भोजन नो जिनाने बढ़ाया है उस बारे भी जानना है फिर भी ए भोजन मैं नहीं आँ ए मेरा मास नहीं है ए मेरा खून नहीं है कथा कहाणी सुनके गुर्वाणी पढ़के समझके एक ते में गुर्वाणी दे अर्था नु जानना एक गुर्वाणी में नु कंठ है एक कंठ है एक में नु अर्थ बोद्दा ग्यान है एक ते एह दो तरह दी समझे इनु केंदेने ईश्वर दे संबंद बारे जानना पर मातमा बारे जानना एक ऐसा हुनदा है के मनुक बानी दा रूप हो जानना है बानी किस नु केंदेने है गुरू दा रूप हो जानना है वाकि जिस दिन सिक गुरू दा रूप हो जानना है गुरुनु कहना पेंदे मेरा अपना ही रूप है खालसा मेरो रूप है खास खालसे मैं हूँ करो निवास उप प्रमात्मान दा रूप हो जान दे प्रमात्मानु भी कहना पेंदे मेरा अपना ही रूप है अब तो जाए चड़े सिंगासन मिले है सारंग पानी राम कभीरा एक भे है कोई ना सके पच्छानी पी राम ही हो गया उन उस दे सुभाव देच राम प्रगटोवेगा उस दे विभार देच राम प्रगटोवेगा उस दे विचारा देच सोचनी देच दे राम है ही उन उस दे रॉम रॉम देचे राम उस दा सुभाव है राम उस दी जिन्दगी है उन राम तो बिना हूर कुछ भी नहीं ये उस दा निजी अनवाव है सुनन तो बाद जो मनना है मनना इस ढंगदा नहीं जिए मैं आम समझे आ जान दा है भी मैं मन दा नहीं मेरे मन दा हिस्सा बन गया है जो भोजन में खादा नहीं वो मेरे तन दा हिस्सा नहीं और जिसनों में मनेया नहीं वो मेरे मन दा हिस्सा नहीं लोग की कहें देते हैं असी गुरून मन देयां आएं गुर्दवारे या मूदे हैं असी गुरूनो मन दे आं ताहीं ते मत्ः पे टेक दे गुरूनो मन दे हां ताहीं ते कथा की इरतन गुरु दे सुनना आया और वैभार देचते गुरू प्रगट नहीं होंदा संद्या दा समय है शराब दी बोतल खोल के बैठा है तेरा मत्था टेकना की मैंने रख़दा है तेरा गुर्दवारे आना की मैंने रख़दा है तेरा कथा की इरतन सुनना की मैंने रख़दा है ये मनना नहीं है गुरु मन दा हिस्सा नहीं बने है ये ते इंज है जिमें मैं जानदा भोजन किसने बना जाया है मैं जानदा ये भोजन की बने है मैं ना जानदा ये दाल बनी है, सबजी बनी है, रोटियां बनी है ये नहीं समझे ये जानदा किसने बना जाया है वास्तविक ये भोजन की है कि ति उस दिन समझ पाएगी जद मैं खावाँगा मेरा खून बनेगा मेरी मेंज ते मास बनेगा ओ भोजन मेरा तन होगेगा जितने चिर्टक मन ही गुरू नहीं हो जानदा मन तू जोत सरूप है अपना मौल पचान ते की मनेया कुछ भी नहीं मनेया गुरू मन दा हिस्सा बन जानदा है प्रमात्मा मन दा हिस्सा बन जानदा है तो जद प्रमात्मा ही मन हो जानदा है तो मन ते मिट गया उन प्रमात्मा ही प्रमात्मा है यह जी कहलो हुन इश्वर ही इश्वर है तो जिना जिना दे मन ने मन लेया है एक पहली पौडीच कल आपने सर्वन कीता जिसने भी मन ले बाव प्रमात्मा जिनादे मन दा हिस्सा बन जान दा है मैं फिर अर्श करना सुनना भी एक पहली स्टेज है गुर्दवारे आना कथा कीर्थन सुनना दान पुन करना इस सबनू शरा दिजगेन देन करम कान देन एक रहत देजगेन देन ते हुन इसनू इस तरह लेए इदी लोड है लोड है जिने स्कूल दिच दाखला लेना है लोड है फिर छोटी कलास देच अखरा नो सिखना है अलफाबेट सिखना है उड़ा एड़ा एड़ी एबी सी ए सिखनी मां बाप खुश हो जान देने ज़िद बच्चा अखर लिखन लगवे मेरे बच्चे नो अखर लिखना आगे एबी सी लिखदा पे उड़ा एड़ा एड़ी लिखदा पे खुश हो जान देने मां बाप ते एबच्चा हुन बारां चौदां साल दा हो गए अजेवी उड़ा एड़ा एड़ा लिखदा पे ओही मां बाप जो खुश हो एसन दुखी हो नगे ले कि ते अजेवी उड़ा एड़ा कि ते अजेवी एबी सी ते माँ बापनु आ कि ए पहले दिन जद इसने लिखे आ सी तुसी परसंद नो इसी शावास दे रहे सी कुशो रहे सी लड़ू पे मन दे सी सड़े बच्चे नो लिखना आ गया अकर लिखना आ गया ते होने लिखना पे या ते दुखी क्यों हो रहा इननो के दिन ग्रैन भी करना है ते छोड़ना भी है अकर सिखने भी ने अकर अन सिखे भी कर देना है स्कूल दिच दाखला भी लेना है पर स्कूल नो त्यागना भी है दाखल हो या स्कूल दिच माँ बाप नो खुशी है जिनकी ज़ित यागन दा मौका ही नहीं आया स्कूल दे जेल है ना बन गए और कि यह संसे ताले दिच जख पहली दफ़ा सी राजिस्तान दे चाहे मैंने याद है पठानिस्तान तो ट्रेन सिद्धी थे पहुंची सी रिफूजी बन के भारत दे चाहे सी ते यह राजिस्तान दिया स्टेटां ओदों भी रजवाड़े ही सन राजियां दिया अपनी आहकोमतां सन छोटी चोटे रजवाड़े सन जैपुर उदेपुर अलवर बरदपुर करोली सब छोटियां छोटियां रियास्तान सन पंजाब्दियां भी रियास्तान सन जैसे कि पटे आला नाभा जेन कपूर तला तो अलवर देच एक नियम सी जेड़ा बच्चा स्कूल देच तिन दफा फेल हो गया फिर उसनों कड़ देओ उनों कव कोई होर काम करे ये पढ़ना लिखना तेरे कामदा नहीं उनों कड़ देता जानदा सी वाकई उनों किया जानदा सी कोई तू हुनर सिक कोई दस्तकारी सिके पढ़ना लिखना तेरे कामदा नहीं ना स्कूल दा वकत जाया कर ना टीचरां दा ते ना अपना स्कूल दे दरवाजे उसलिए बंद कर दें दे सम् जो चोती देश तिन साल बैट जाए जो पंजवी देश तीजी दफ़ा फेल हो रहे है छेवी देश तीजी दफ़ा फेल हो रहे है कट देश मैं देखे ने गुर्द। आ रहे हैं चीड़े 40-40 साल तो आ रहे नजीवी उत्ते बैठे नगे नहीं गए मैं देखे ने उत्ते बैठे नहीं गालमन में नुचाली 42 सालों कफा कर दें हैं और भारत इच कुछ शहर ऐसे ने मेरा नागा कदी नहीं पया प्रबूदी किर्पे में हर साली उथे पहुंचे है चालीस साल पहले जिते देखे सन अजवी उथे उना दे मानसिक मंडल देख कोई तबदीली नहीं हुई उड़ा एड़ा उदोंभी लिख दे सन हूनभी लिख दे उदोंवी कर्मकांडी सन अजवी कर्मकांडी ने उदोंवी शराई सन अजवी शराई ने ग्रेन करना पेंदाए छोड़ना भी पेंदाए सकूल दिछ दाखला लेना पेंदाए सकूल तो अलविदाह भी होना पेंदाए विदाएगी भी देने ही पेंदी है, जा वई, चलें हो नसी, बिमार है, ओश्दी खाने ही पेंदी है, संभाल के रखने ही पेंदी है, खाने ही पेंदी है, पर एक दिन ऐसा भी आंदा है, त्यागने ही पेंदी है, छड़ो इसनो, जीवन भर ये आउस्दी चल दी है और उस दा त्याग ना वे तो पता है आयरवेद्द गरंथाज की कहने ने आउस्दी ही रोग है फिर रोग ते रोग हो वेगा ये आउस्दी भी रोग है अँट जिनने चरव तक रोग रहें, उनने चरव तक औष्दी रहते हैं, औष्दी दा मतलब की होया फिर औष्दी खाने भी पहन दिये समाल के रखने भी पहन दिये एक दिन ओह भी आंदा है कि शीशियां दे च्पई होगी दोई परे सुटनी पेंदी गल खतम जब तन तो रोग निकल गया है ते ऐ आउश्दियों तू कार्चो निकल गल खतम पर मनुखदी ममता हो जाए पर चुंके इस आउश्दी ने मेरा रोग दूर कीता है ते इसनों ते में संबाल के रखनाई दी ते में पूजा करनी है ते आउश्दी रोग बन जाएगी एक कहाणी में पड़ी सी पंचार बंदे बेड़ी तो पार होए कि दरे खड़ी सी शामरे वकत कली बेड़ी इकनु कि दरे चपू मारना अंदा सी मार के पार हो गए केंड़े के बड़ी केमती चीजे द्रियाद तो पार कीता है ते चाराने सिरते चुक लिया केंड़े कि इसने पार कीता होना सी इसनों नहीं छोड़ांगे प्यदा ऐसान लोग की मूड कएन ठीक है पार कीता है धनवाद करके एक पासे हो सिरते चुकी फिर है अगर सारी जिन्दगी कोई तो समलो पानी ने नहीं डोबे हुन बेडी नहीं डोब देता है यही गल बनेगी ना बहुत सारी दुनिया कर्म काण देची डुब के रहे जान manufacture बहुत सारी दुनिया लई करम कांड दवाई ना बनके रोग बन जानदा है बहुत सारे लोगां लई शरा स्कूल ना बनके जेल बन जानदा है और शरा जेल बन गई है करम कांड रोग बन गए करम कांड ही सिर्दा बोज बन गए बेड़ी दी थरा इस तरह दे बंदे कठो और होन गे धरम दी दुनिया दे चेगर बहुत वड़े खुन खराबे हो देने इना ही लोकां कर गे शरा ही शरा है बाकी कुछ नहीं सिर्फ शरा है सिर्फ इतने ही पता है पोजन किसने बनाया थोड़े नो थोड़ी जादा जानकारी बहुजन की बने है खादा कोई ने इस बहुजन उना दा शरीर नहीं है इस बहुजन उना दा खून नहीं है इस बहुजन उना दी मेंज तेमास नहीं है इस बहुजन उना दी हड़ियां दिछ नहीं है इस जानकारी नो बैरूनी जानकारी के इनने आनवाव नहीं है क्योंकि मन दा हिसा ही नहीं बने है मैं एक दफ़ा फिर दोरा दे हैं कल वाली बिचारदारा जो भोजन में छखेया नहीं हो मेरे स्रीर दा हिसा नहीं है जिसनों मैं अजे अपने मन दा हिसा नहीं बनाया जो मेरे मन दा हिसा ही नहीं है उनुमें की मने है नहीं मने है धन गुरु गोगिन सिंग जी माराज ने एमें नहीं मन नु गुरु कह देता मन वा गुरुम और मन सामाई जिनमों को शुब किरेया पड़ाई एह मन मेरा गुरू है मन नहीं थि प्रमात्मा नुपरगट कर दिता मन ने मनेया थि मनेया की मन ही जोऩ सरूप हो गया मन तुह जोथ सरूप है अपना मूल पचान जिसने मन ले महराज के दिने एक मसला हो रहे समस्य हो रहे जिसने मन के जान लेया और जणा नहीं सकता एक सैट इस नो कुछ लबेए एक विग्यानक नो कुछ लबेए ति उसने जाने जाने हो दव परतक्ष प्रमान रखा देंदे बाकी सैट इस न अलसा हमत हो जाने इस वस्ते फिरके कताई विग्यान दी दुनियाच नहीं बने और जगड़ा भी नहीं है खुन खराबा भी नहीं है धर्म दी दुनियाच है धर्म दा जिसनू अनभो है एक ते ओ पुर्ष है जिसनू अनभो है फिर एक ओ ने जोस दी पूजा पर तिष्टा कर देने उन्हों मन देने उन्हाने मने है उन्हों बारों देखके जिमें हुने में अर्ज कीती है मैं किसे दा नाम जानना उदे प्रवार नू जानना प्रवार दे मेंबरा नू जानना उदी गोत जानना उदा मजब जानना इस सारी जानकारी मेरी बार दी है ये अंदरूनी जानकारी नहीं है ये अन्भाव नहीं है इसे तरीके दिन आले इना महां पुरुशांदे आले दो आले बैरूनी जड़ी जानकारी हो दिये फिरके खड़े हो जान दिन टोले खड़े हो जान दिन बड़े संगर्श हो देने होन खराबे हो देने एवी मैल्स कर देया चार महां पुर्ष मिडलिश देश पैदा होए मुसा होया, ईसा होया, जर्दरस्त होया और मुहम्मद साहब होए मेरा ऐसा अन्वा, अगर चारों एक कोई समय हों दे तेना ने एक दूजे नो गलवकडिश लेना सी पर चुंकि समा है दागैपा के होए ने अन्टराल देना लोए ने तिन हजार साल पहले मुसा सी गालबन दो हजार साल पहले ईसा सी स्तारा अठारा सो साल पहले जर्दरस्त होया ते गालबन पौने चोदां सो साल होए मुहम्मद साहब नो तो समय दा अन्टराल है उस कारण करके मुसल्मान यहूदी नो गल्वकडिच नहीं ले सकता यहूदी ते इसाहित काफी लंबे समय तक दुश्मन रहने एवी में अर्ज कर दें अजबी अरब असराईल यहूदियां ते मुसल्माना दी नहीं बन दी एक दूजे दे जानी दुश्मन तो ना चाराने गल्वकडिच एक दूजे नो लेना से यह ठीक है हून खराबा ते भारत दिछ ना होया मातमा बुद्न, महावीर, गुरुनानिक या क्रिशन राम देना थे पर दूरियां ते हैं पर एवी किदर एक कोई वकत होया देना एक कोई वकत इना ने भी गल्वकडिच पानी से एवी महरस कर देना एक थानते बैठना से इना ने जिमें गुरुनानिक ने रामानद नो, फरीद नो, कबीर नो, तर लोचन नो, रवदास नो एक को थानते बिठाया है उना सारे ने गल्वकडिच पानी से पर समेदा अंतराल पाके होए कि दरे पँच हजार साल पहले शिरी राम ते पँच सो साल पहले गुरुनानिक समेदा गैब बढ़ा है समेदा अंतराल बढ़ा है ते आले दुवले इना महापुर्शादे जो भीड कठी हो जान देने उना कुल अंतरीव गयान नहीं होदा उना कुल अनभो नहीं होदा जैसे एक मनुकनु में बारों जान दा मैं हुने ही अरस कीती सिर्फ एक दवा फिर दोड़ा दे आ मैं जान दा रेंदा किते इदा नाम किये इदे परवार दे मिंबर कितने ने एदा रंग रूप किये, मजभ किये बस मैं इतने जानना कि ते सारी जानकारी बार दिये यह इंजे कहलो उस दे नाम बारे मैं जानना मैं उसनों नहीं जानना मैं उस दे परवार बारे जानना मैं उसनों नहीं जानना मैं उस दे मजब बारे जानना हिंदू है मुसलिम है सिक है मैं उसनों नहीं जानना ये ते मजब बारे जानना होगे ते उस दे घर बारे जानना होगे ते उस दे प्रवार बारे जानना होगे ओक ही है ये कोई जानना थोड़ी है दरसल महाँ पुर्शान हो भी लोग की सब बारों बारों ही जान देने किस कुल देच पैदा हो है रांगरूप की सी पाशा की सी आखेया की है उना दे अनभाव की सन कदी कदाई कोई पहुँचता है उना तक कदी कदाई मैं मैं जनम साकी चिक गाता पड़ी मरदाने दी कारवाली मरदाने दे गिला कर दी है भई मुसलम बीबियां मैंनों ताना मार दी हैंने तेरा आदमी के हिंदू फकीर दे पिछे रबाब चुकी फिर दे मुसल्मान हो के ति मरदाना अपनी कारवाली पिर तूं की जवाब देता है मैं की जवाब देंदी मैं चुपरे गए वाकई हो बेदी कुल भोशन ने बेदीयां दी कुल दिच पैदा होए ने असी मुसल्मान जैसे कबीर दी मां केंदी सी हमारे कुल कौने राम करो साड़ी कुल दिच किसने राम आके ऐसी अला अला करनवाले मुसल्मान इस साड़ी कार पैदा होगया कबीर राम कहेंदा है हमारे कुल कौने राम कहो जबकी माला लई ने पूते तबते सुकना भयो जिस दिन दी इसने हाथ दिच माला पकड़िये साड़े घर सुक है ही कोई ने रही दुख कबीर दी मा एक कबीर दी मा भी कबीर नो बारों बारों ही जान दिये यह किन जानो कबीर दान भा हो मा को लई भी कोई ने यह भी मैं अर्श करते है कबीर दी सूज बूज कबीर दी अवस्ता इमा कोल भी नहीं है वरना इतना उना केंदी और इस तों भी ज्यादा आखिया है साथ सूत इन मुडिया खोए इन मुडिया क्यों नाम होए गारदिच पैसे नहीं संते जो सूत कतेया सी न कबीर दी मा ने थे लोई ने पतनी ने उस सूत वेच के ते लंगर चला दिता कारदे साधु बोत आए शिवरात्री दा दिन सी पच्चीती साधु आगए कछ़ए रोज दे एक दो आ रंदे साना अज पच्चीती इकछ़ए आगए तो सटर रंग दा सूतर वेच के ते लंगर बना के उना नो शका देता माँ कहें दिये जमदें यह मर जान दा चंगा सी बहुत दुखी यह असी तो ए मुडिया क्यों ना मोया यह ते मर जान दा असी तो ओक है इनने ते कलेश पाया है यह माँ है जो कبीर तो उतना दुख अपना व्यक्त कर रही है इतनी जो है बेजारी व्यक्त कर रही है मर्दाना केंदा अप्नी कारवाली ने तू की आख है में की आखना सी ठीक मार दियाने ताना नहीं तू कहणा सी मैं जिस्दे पिच्छे रबाब चुके फिर दा वो हिंदू मुसलिम नहीं है वो सिर्फ अल्ला ते राम ना रूप है वो इश्वर है वो गुरू है वो हिंदू मुसलिम नहीं किसे फिरके देच बंद नहीं हो दा वो किसे दायरे दी ग्रिफ देच नहीं हो दा कारवाली यकिन नहीं कर दी कि अगर ऐसा है साड़े गहरते कदी आयाने ते ना कदी पोजन चाकियासी मुसल्मान शूदर वो बेदी कुल बूशन अगर एहोजियां दी गहल है सारे उस दी निगाच एक कोई ने तो किसे दिन साड़े गहर भी हाँ मरदान ना केंदा फिर आज एंजी से तो बना लंगर ओजन बना जो कुछ है घर देच बना मैं बाबे नो बुला के लेना कारवाली केंदी है मैं बनाना ते है बना दे दिया ओ नहीं आएगा ओ बेदियां दा मुन्डा ओ बेदी कुल भूशन पड़ी उची कुल है साड़े घर नहीं आज लग है ते फिर मेरे हद दा बोजन मैं मुसल्मानी असी मुसल्मान पतह मरदाना की केंदा जे ना है ते फिर यारी तुटी मरदाने ने भी कह देता जे ना है ते यारी तुटी ही पर तुँ यकीन रख साड़ी यारी नहीं तुटेगी चले है पर इस सोचनी भी है कि दर ये अपनी कारवाली दे को लो शर्मसार में नो ना होना पर है बाबा जवाब ना दे दे इस सोच के जा रहे है मैं जिद दिन जणमसा की पढ़ रही है सी इसनों पंजाबी भाषा विवाग जो पंजाब गौर्मन दा मैक मैं उनाने च्छापे नवी जणमसा की हर रास दिली की बड़ी सोनी इस देचे गा था मरदाना जा रहे है मन देच इस सोच के अपनी कहरवाली दे कोलों किदरे मेनों शर्म सार ना होना पै जा ही रहा है अजे दो सव कदम ही चले आ होने बाबा जी रस्तेच मिले सलाम कीती सजदा कीता सुभाव के पुछले है बाबा जी किते चले तिस सद्गुर के दिन मरदाने आज सवेरे दा जी कर रहे है सी दो पहर दा लंगर तेरे कोल शक लेने पोजन तेरे कोल शक लेगे चल रोप या चीख निकल गई मरदाने दे बाबा एक निका जिया किन का शक दा आ गया सी गुरू ते और वास्व गुरू ओँ है चो हिरते दे शक नो मिटा दे वे जिस दा नाम जिस दा ग्यान जिस दी होंद अंदर दे सारे शक दो दे वे आगे असी शक बाबा दूर हो गए वाकई तु सांजा है जिस तरह सूरज सांजा होंदा है इस तरही अवतारी पुरुष दे संत संजे हो देने और जो संजाँ ने उसनों संत कहन दी, लोड भी नहीं अवतार कहन दी, लोड नहीं ओ सूरज नहीं होएगा किसे करदा जलदा हो, ट्म्टिमांदा हो, या कोई दीवाही हो सकदा है कुछ नहीं वक्तना अलबुच जाएगा एवी मैं अरस करते हैं वो सूरज नहीं होएगा खैर इस भूमकानों मैं बाउत लमकावाना ते बतावाना पर मातमादा नाम जिनादे मन दा हिसा बन गया इसनों कहें देने मनन जो जो मैं मने हैं वो ही मेरा मन है एवी मेरी सर्वन करनी कौर नाल जो मैं मने हैं वो ही मेरा मन है अगर मैं लक्ष नो साधन दी तरह मने हैं ते साधन नो लक्ष दी तरह जैसे मैं थो किसे शहर पहुँचना है कार, बस, रेल, हवाई जाज साधन हो सक दिये पर मैं साधन लक्ष दी तरह वर्थ लहां कार दिच बेठा तूँड मैं उतरना ही क्यों है बस, कार दिच बेठना ही मेरा लक्ष ते मैं साधन नो बोल जाओ लक्ष नो बोल जाओ जिते में पहुचना से लोग की परमात्मा नो धर्म नो गुरुआनो साधन दी तरह वर्त देने लक्ष दी तरह नहीं मनोरत है प्रमात्म मनोरत है इश्वर मनोरत है गुरु प्रवार दा मिल जाना दान दा मिल जाना संपदा दा मिल जाना इती रस्ते दी पड़ावने साधन प्रहुं प्रवार ही जीमदा रहे और सदीवी रहे और धनी वद्द रहे हमेशा वद्द रहे ए गुर्व से सवस्ति तेरे को लाये और कोई मत्लब नहीं है ये प्रभू तेरा नाम इस सवस्ति जब देते हैं तो हुन प्रमात्मा साधन बन गया प्रवार लक्ष बन गया धर्म साधन यह लोग संसार नो मन के निरंकारदी बादत पे कर दें, निरंकार नो मन के निरंकारदी बादत नहीं कर रहे हैं यह दुनिया साधन दी तरहां गुरू नो वरत रही है और जद साधन दी तरहां वरत रही है तो साधन नाल मोवी हो जाएगा अगर मोग हो गया है ते प्रमातमा नो पोल गया है तो मैर्सकरा किदरे किदरे धरम एवी माया बन जाएगा जैसे गुरु अरजन दिव जी महराज बड़ा सोना कहें दे ने माया चित भरमेन इस्ट में तरेक बांद वे किदरे परवार रोक दाए किदरे बंधू रोक देए किदरे धन संपदा रोक दीए किदरे इस्ट भी रोक देए इस्ट इस्ट नाल इतना मोग हो जाए तो मेरा इस्ट बड़ा बाकी सारे एमेन है जिनों मैं मन दा बस एई महाने बाकी सारे एमेन है और मैं उसनाल इतना जुड़ गया और इस तो अग्गे परमातमा दी मैं सोच दा ही नहीं तो गुरु अरजन देव जी के निने इस्ट भी माया हो गया कुछ जगदे इस धंग दे काफी अनभव देखन नो मिल देने इस्ट नो साधन दी तरह लेके परमातमा नो लक्ष रखे है और इस्ट नो भी छोड़ गया अग्गे लंगए करमकान नो भी छोड़ गया अग्गे लंगए परमातमा दा रूप हो गया किदरे पकड के नबैड जान तो अलानियां ता उरते गुरु गविन सिंक जी ने कहए देता जो हम को परमेसर उच रहें ते सब नर्ग कुंड में परें बड़ी हिम्मत रुखे जमीन ते पहला अवतारी पुर्षे जिसने इतना एलानिया कह दिता है क्यों मनुखदी कमजोरी देखी सी इष्ट ही भगवान बन गये इष्ट ही प्रमात्मा हो गये और प्रमात्मा नो बोल गये तो फिर इना लोका ने इष्ट नो भी माया बना देता जमें कोई परवार करके रुख गया कोई धन करके रुख गया कोई पदार्था करके रुख गया कोई इष्ट करके रुख गया तो फिर इष्ट भी माया बन गया माया जित भर्मेन इश्ट में तरेक बांदवे सूफी फकीर शेक शरफ ने गुर्लानिक नो पुछे आसी तुसी कौन हो थड़ी होंद थड़े विचार थड़ा सड़े कोले बैठना सड़े मन तिक बड़ा सोना प्रभाव पारे है थड़े कोल बैठना सानु इंज मैसूस हो रहा है जमें अल्ला कोल बैठे अल्ला दी याद चल दी पही है थड़ी तो नो देखके बहुत सोने विचार हिर दे चल दे पहने तुसी कौन हो माराज ने जो कुछ थे जवाब देता है बसो में बैनी थोनों सर्वन करा दे है अर्थ तुसी खुद करना मानस मूरत नानिक नाहम कौन हो तुसी मानस मूरत नानिक नाहम चल एक पंग्ती दे अर्थ कर दे है मनुखा और इस मनुख दा नाम नानिक है बंदा बंदे दा नाम नानिक है मानस मूरत नानक नाम करने कुता दर फुरमान शेक शर्फ पेरी पह गया सजदा कर गया कुर्वान जान गया बाबा ऐ वली अल्ला थन वेक के थड़े कुल वैड के सन वल्ला चेते आया रब चेते आया तुसी कुछ भी पह आखो सन वल्ला चेते आया तो खेर मुक्तसर मेर्स करां अवतार पीर पेगंबर संत महंत इनानुवी प्रमात्मा दे रस्तिच उप्योग दी तरह ले सक दें और उथे ही रुक गए उथे ही रुक गए तो एवी माया बन गए एवी मेर्स कर दें क्योंके माराजदी बानी केंदी है अवतार न पावे अंद परमेशर पार ब्रम बेन वो बेन्द है बेन्द है सदीवी है सहव के दने इस्तना दा अनभव प्रमात्मा दा जिसनू प्रापत होय है ओही जान दै पर ओजणा नी सगदा कह नी सगदा कुछ भी नी कह सगदा कोई परतक्स परमान भी नहीं दे सकदा कि ऐसा होंदा प्रमात्मा और एह है मेरी अवस्ता अगर वाकई हो कोई परतक्स परमान दे देंदा तो अज तक जितने संत सूली ते चाड़े गए तत्ती तवी ते बिठाए गए बंद बंद कटे गए कतल कीते गए जहर दा पियला देके मारे गए ईना होंदा कोई परतक्स परमान नहीं ते ऐसा नाम नरिंजन होए जे को मन जाने मन कोई जेने जाने अैसो जाने उसsदा निजी अनब होए जणा नहीं सकदा कोई पर तक्ष परमान और नहीं दे सकता और ऐसा पुरुष ईश्वर दा रूप हो गया हुंदा है ईश्वर दा सुवाव उस दे अंदर है ईश्वर अनंद है तो अनंद उस दे अंदर है इश्वर जनम मरन तो रह तो जीवन दी लालसा ते मरन दा भै उस दे अंदर नहीं है नानिक बद्धा घर तहां जिते मरत ना जनम जरा परमात्मा महारास है तो महारास उस दे अंदर है तो खेर लेम कामाना साहिब केंदे ने जिसने भी मन लेया है मन ने सुर्थ होवे मन बुद्ध इते सुर्थ तो मुराद है समझ उस दे मन नो समझ आ जाएगी भाव उस दे अंदर विचार चलनगे प्रमातमा मई उस दी बुद्ध जो फैसला करेगी निरना करेगी सही करेगी कताई गल्द नहीं करेगी उस दा फैसला किसे नू काबले है या नहीं एगल नहीं पर उस दा फैसला गल्द नहीं होवेगा क्योंकि उस ने प्रमातमा नू मने आए ति प्रमातमा उस दे मन दा said आई सुश दे उनु समझ होवेगी मनने सुर्थ होवे मन बुद्ध मननु समझ होवेगी बुद्धनु समझ होवेगी भाव अंदर विचार इश्वर मही चलनगे उदा फैसला बिलकुल सही होवेगा गल्त नहीं होवेगा हाँ जीश मनने सुर्थ होवे मन बुद्ध मनन सगल पवन की सुद्ध इस तरह दे पुर्षनु सारे खंडां ब्रेमंडां दी समझ होवेगी कारण सरीर सब दे अलग अलगने मन भी सब दे अलग अलगने पर जो आत्मा दे तल ते जीरे है प्रमात्मा दे तल ते जीरे है जिस दा मन जो उत सरूप हो गया है उत व्यापक हो गया एक हो गया तो उसनों सब कुछ दी समझा है इस तरह दे पुरशनों अंतर यामी कह दें देने ऐसे पुरशा ने पराचेन ज़माने जड़ी बूटियां दे सुबा लिखेने वै धनंतर ने तिन हजार जड़ी बूटियां दे सुबा लिखे मैं समझदा है इस छोटी जए जिन्दगी तिन हजार जड़ी बूटियां दे सुबा एक गर्म तरने सर्द तरने खुशक ने कीने किडे किडे रोगां दे कम आ सकती है इताई में समझना लिखिया जा सगदाए कोई आत्मा दे तल ते जी रही है सीती आत्मा दे सारे जी दिख कोई है तो नो शुआ सारे जपदा चल गया इस तरह दा मनुक एवी समझ सगदाए एक कीड़ी अंदर की सोच रही है ये मचली दे अंदर की चल रहे है जो बोलत है मरिग मेन पंखेरू सो बिन हर जापत हैं नहीं हो गुरुनानक हैरानगी दी गल इदा मतलब मच्छी भी कुछ बोल दिये हिरन भी बोल देने पंचीते बोल देने आवाजां से सुन देया हरे कोल कुछ न कुछ अपनी बोल अपने इशारे हैं पर ओ मनुख समझन लग पेंदा है जो आत्मा दे तल दे उत्थे जो है जीमदा है साहिव केने इस्तरा दे पुर्षनों सारे भवनां दी सारे खंडां प्रेमंदां दी समझों दी हांची जो इश्वर दे नामनों मन दा है भाव इश्वर जिस दे मन दा इस्सा बन गया है विकारां दिया चोटां उस दे मौन थे नहीं पेंदिया मनुख क्रोधर होवे उदिया अखां ते चेरा दस्ता है मनक लोब देच ग्रसे आओवे उदा अक्षां ती चेरा दस्दा विवार दस्दा वाशना उस दे अंदर असेम है उस दी अक्षां ती चेरा दस्दा इंज विकाहर दी चोट चेरे ते पैंदी है प्रमात्मा जिस दे मन्दा इस्सा बन गए विकारां दी चोट उस दे मौते नहीं पेंदी उस दा मुखड़ा जिना दी संद्ड़ेयां मेरी दुर्मत वंजे मित्र असा डड़े से उस दा दे मुखड़ा ऐसा होएगा वेक के प्रभू चेते आवेगा मैं ते आस दिछ पड़े है मेरां जिस जिस पेंड़ चो लंगी और कली तनहा जंगलां दिछ रही ही दुष्ट तो दुष्ट भी जदो सनू वेकदा सी उस दे अंदर पवितरता पैदा हो जान दी सी पावी कली इस तरी जंगल दे उस दी पाकीजगी उस दी पवितरता उस दी प्रेमा भगती जो उस दे श्रीर दे रहा ही बार निकल रही सी जो वाइबरेशन जो तरंगां बन दिया सान दुष्ट दे हिर देनों भी परभावत कर दिया सान नहीं यह ते कोई दे भी है और ओजे सिर जुका के नहीं लंगया तो कम से कम बेदाव हो के लंग जानदा सी कोई गल ने वरना एक इस्त्रीदा उस जमाने जंगलां दे कल्यां भर्मन करना और रुखां तले राद कटनी क्योंकि घरों तिकट दिती गई सी पर उस दी पवितरता इतना परभाव पा रही सी उदी तरज जिन्दगी इतना दूजियन हो जो है पर भावद कर रही सी जिदे बारे गुर्वानी केंदी संद के संग नहीं कछगाल दरसन भेटत ओतने हाल तो मनने सगलवन की सुद मनने मौ चोटा ना खाए उदे मौ दे विकारा दिया चोटा ने पेंदिया क्योंकि उदे मुखडा प्रमात्मा मही हो जाना ईश्वर मही हो जाना उन्ने जम के साथ नजाए इस तरह दा पुर्श इस जीवन दी समापती तो बाद जनमा दे चक्कर देश नहीं पेंदा मुड के उस दा जनम नहीं हो दा जमा दी मार जनमा दी मार जम जम मरे इस गुआ बहुत सजाए पयाद इसलम में मुड के नहीं जनम दा उस दा कोई जनम नहीं हो दा पर मतमा दा नाम ऐसा निरलेप है तب यह तो रहत है पर जिर्दा जैन दा है ओ ही जान दा है बाकियां दो पौड़ियां नो मैं कल खुलासा कर देंगा ते कल इस दोर दी इस अस्थान थे अब दी आखरी सेवा होगी ते इस तरीके नल शैद पंदरा पौड़ियां हो जानगे भामे एक एक पौड़ि अपने विच बहुत गेराई रख दिये बहुत तुछ बुद्धी अनसार जितनी गुरुना निक देव जी महराई समझ देंदें आप जी दें सामने खुलासा कर रहे है मन लेन तो मुराद ए ना लेना मैं दोराब यसी गुरुनो मन दें ताहीं ते गुर्दवारे आया नहीं ए मन ना नहीं असी गुरुनो मन देंदें ताहीं ते गुर्बानी पढ़ दे पाया असी गुरुनों मन देया ताहीं ते सेवा कर देया लंगर दे नहीं अजे गुरु सड़ा अनभो नहीं बनेया ये मनना इंज है बै मैं मन दा ये भोजन है मैं मन दा मैं ये भी मन दा फलाने नहीं बनाया मैं मन दा पर इस भोजन मेरा स्रीर दांग नहीं बने है इस मेरा खून नहीं है इस मेरी मिंज नहीं है इस मेरा मास नहीं है इस मेरी हड़िया नहीं है आहे हैं गुर्दवारे ठीक है भोजन दी खिच पर जिस दिन मन लेगा मन गुरू मन्दा इसा बन जाएगा और गुरू नो कहना पेगा मेरा अपनाई रूप है खाल सा मेरो रूप है खास खाल से मैं हो करो निवास अज इतने विचारां परवान करनी है कल जमें गुरू बाबे ने बक्षिश की ती क्योंकि दो पौड़िया ने अगए मन्ने दिया में चैननाई दोवान दी विचार कल आप जीदे सामने रख दे आँगे प्रत्थम है मन्ने मारब ठाग न पारे ते फिर होर चौती है मन्ने पावे मोखदवार मुक्ती सारे बंदन उस दे तोट जान दे ने जीम दे आँजी इस अवस्तानों कल आप जीदे सामने रखांगे हुना आप एक शबद गुरू के कीरतनियां पासों सर्वन करो ना ले अनन साबदा पाट ते समापती सारे अन्दा हार दिक तौरते धनवाद बुल चुक्दी शमा हुआ रोजी का खाल सा हुआ ग्यान दा सागे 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 कर दो कर दो कर दो